हेलो एवरीवन, खमागणी and welcome to the world of story. फिर से मैं आप लोगों के सामने एक और नया रियल सुपरनैचुरल एक्सपीरियंस लेकर। क्या हो कि अगर मैं आपको एक ऐसा तरीका बता दूं जिससे आपको बिना मेहनत किए पैसे कमाने पड़े। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। ऐसा तरीका तो इस दुनिया में हर किसी को चाहिए, लेकिन ऐसे तरीके पहली बात तो इतनी आसानी से नहीं मिलते हैं, और अगर आपको ऐसा कोई तरीका मिल जाता है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस इतने खतरनाक हो सकते हैं कि ना सिर्फ आप, आपकी पूरी फैमिली उसकी चपेट में आ सकती है। जी हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ एक पूरी की पूरी फैमिली के साथ, जब उनके परिवार के पास था एक ऐसा तरीका जिससे वो बिना मेहनत किए इतना पैसा कमा लेते थे कि वो एक शान शौकत की ज़िंदगी जी रहे थे। लेकिन फिर उनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट और उसने सब कुछ खत्म करके रख दिया। ये कहानी है Maharashtra के एक गांव की और हमारे साथ शेयर किए Vimal ने। ये सारा इंसिडेंट उनका एक फ्रेंड है राकेश, जिसके पड़ोस में रहने वाले एक घर के अंदर हुआ, और किस तरह से एक इंसान की लालच के चक्कर में पूरी की पूरी फैमिली के ऊपर प्रॉब्लम आ गई। राकेश के घर के पास में एक तांत्रिक रहा करता था अपनी पूरी फैमिली के साथ, और राकेश का अफेयर उसी फैमिली की एक लड़की जिसका नाम था निर्मला से चल रहा था। निर्मला के पापा और उसके दादा दोनों ही बहुत सिद्ध और पहुंचे हुए तांत्रिक थे, और आसपास के जितने भी गांव थे, खुद का गांव और आसपास के गांव शहर तक इनका बहुत नाम था, और ये लोग लोगों की बहुत मदद किया करते थे। ये किसी भी तरह का कोई पैसा चार्ज नहीं करते थे। जिन भी लोगों के घर में Black Magic, जिन, भूत या किसी भी तरह के ऊपर की प्रॉब्लम होती थी, ये लोग उनके घर पे जाते थे, प्रॉपर उन चीज़ों से डील करते थे, और सिर्फ इतना ही नहीं, उन चीज़ों को बांध कर अपने साथ ले आते थे ताकि कभी और किसी को वो परेशान ना करे। कितना जेन्युइन काम ये किया करते थे, और इस काम के लिए वो एक फूटी कौड़ी भी चार्ज नहीं किया करते थे। लेकिन इन सब के पीछे छुपा हुआ था एक बहुत बड़ा राज। अब जब ये किसी से पैसा लेते ही नहीं थे तो आप लोगों को लग रहा होगा कि बहुत नॉर्मल सी लाइफ जीते होंगे, जाने कैसे तैसे करके अपना गुजारा करते होंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। ये लोग बिल्कुल राजा की तरह रहा करते, जैसे इनका कोई बहुत बड़ा बिजनेस चल रहा हो, और उस गांव के हिसाब से उनका घर सबसे आलिशान था, घर में हर तरह की सुख सुविधा थी। अब आप सब लोगों का दिमाग भी चलना शुरू हो गया होगा कि यानी इन्होंने कोई ऐसी ताकत के ऊपर कब्जा पा लिया था जिससे बिना कोई काम किए भी इनको पैसा मिलता रहता था, धन दौलत मिलती रहती थी, और इनके ऐशो आराम में कोई कमी नहीं थी। पूरे गांव के अंदर इनके जैसा घर नहीं था। तो अब बताइए, क्या आप भी जानना चाहते हैं कोई ऐसा तरीका? अगर हाँ, तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तरीके अगर मिलेंगे तो आपको हमारी कहानियों के अंदर जरूर मिलेंगे। जी हाँ, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम लोग लेकर आ रहे हैं बहुत नई नई चीजें आपके लिए, और एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज दिवाली के आसपास आप लोगों के लिए आने वाला है। इसके लिए हम बहुत मेहनत कर रहे हैं। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। इसी के साथ साथ अगर आपके नोन में या फिर कहीं पर भी आपको ऐसा लगता है किसी के ऊपर किसी तरह की प्रॉब्लम चल रही, कोई नेगेटिव लाइफ नेगेटिव लाइफ आ रही है उनके अंदर, या कुछ ऐसा लग रहा है कि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हो गई लाइफ में, तो आप हमारे एक्सपर्ट से कनेक्ट कर सकते हैं पैराटॉक्स ऐप पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, और आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आपके पास भी कोई रियल सुपरनेचुरल एक्सपीरियंस है या फिर कोई अपनी कहानी है तो आप हमारे साथ हमारे स्क्रीन पे दी गई आईडीज पर और इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। चलो तो कहानी में आगे बढ़ते हैं। तो इनके जो दादाजी थे, जो निर्मला के दादाजी थे, वो भी एक बहुत सिद्ध और पहुंचे हुए साधक बोल लो, तांत्रिक बोल लो थे। तो मैं तांत्रिक वर्ड यूज करूंगा, उसको आप अदरवाइज यूज ना करें। तो ये बहुत ही सिद्ध तांत्रिक थे और इन्होंने भी अपने घर के अंदर कई चीजों को बांध रखा था और इसी वजह से इनके घर के अंदर किसी तरह की धन दौलत की कोई कमी नहीं थी, क्योंकि ये सारा काम वो उन एंटिटीज से करवा लिया करते थे। कितना सही है ना। लेकिन ये सब करने के लिए उन्होंने बचपन से जाने कब तक वो साधनाएं की होगी, उन एंटिटीज को कैसे कंट्रोल करना है, उनसे कैसे काम करवाना है, ये सारी चीजें उन्होंने अपने बेटे को सिखाई। That mean generation to generation ये चीजें वो पास ऑन कर रहे थे। लेकिन जिनके थर्ड जनरेशन आई, अब आजकल के मॉडर्न बच्चे कहाँ इन चीजों को सीखने के अंदर दिमाग लगाएंगे और कहाँ वो उनकी तरह वो कड़ी साधना करेंगे। तो जब इन्होंने अपने बेटों को इन चीज़ों को सिखाने की कोशिश की, मैं आपको बता दूं, इनकी फैमिली के अंदर इनकी मम्मी थी, मतलब निर्मला की मम्मी, उसकी एक छोटी एक और बहन थी, उसके अलावा इसके दो भाई थे और ये खुद थी। तो इनके बेटे जो थे, जब उनको सिखाने की कोशिश की गई तो उन्होंने इन चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं दिया। तो फैमिली का बिजनेस बोल लो या फैमिली की परंपरा बोल लो, उसको उन्होंने आगे बढ़ाने के ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया और सब कुछ ऐसे ही बढ़िया चल रहा था। इनके दादाजी अब भी हमेशा रोजाना सुबह उठकर उनका एक बिल्कुल दिनचर्या जिसको फॉलो करते थे और रात के टाइम पर करीबन दो से तीन घंटे वो साधना किया करते थे, उसके बिना वो सोते नहीं थे। लेकिन फिर एक दिन आया जब इनके दादाजी की मौत हो गई। वो रात को अपनी पूजा वगैरह करके सोए थे और सुबह अगर कुछ मिला तो वो थी उनकी लाश, जिसको देखकर साफ-साफ लग रहा था कि इनकी मौत नेचुरल नहीं है। वो अपने कमरे में जमीन पर बिल्कुल निढाल पड़े हुए थे और उनकी डेड बॉडी को देखकर ऐसा लग रहा था कि बहुत दर्दनाक उनकी मौत हुई है, जैसे किसी ने उनकी आत्मा को पकड़कर खींच के बाहर निकाल लिया। उनकी फैमिली को ये देखकर समझते हुए देर नहीं लगी कि उनकी जो मौत है वो किसी और वजह से हुई है, लेकिन इस बात को वो उजागर नहीं कर सकते थे। खैर, पूरे आसपास खबर फैली, सभी लोगों को लगा एकदम से कैसे मौत हो गई है, लेकिन क्योंकि उनकी एज भी हो गई थी तो लोगों को लगा कि शायद एज की वजह से उनकी डेथ हो गई है। उनका अंतिम संस्कार किया गया और अंतिम संस्कार करने के बाद उनका जो बेटा था उसके दिमाग में एक ही बात चल रही थी कि ऐसे कैसे पिताजी की मौत हुई, उनकी मौत इतनी दर्दनाक क्यों हुई। उसको ये समझ में तो आ गया था कि ये मौत नेचुरल नहीं है। और अब वो आकर घर पे वापस आकर वो इस जुगत के अंदर लग गया, इस चीज को ढूंढने के अंदर लग गया कि पिताजी की मौत आखिर कैसे हुई और परिवार के बाकी लोग इस चीज से सुरक्षित हैं या फिर नहीं। अब यहां मैं आपको बता दूं कि इनके घर के अंदर एक खुफिया कमरा था जो कि करीबन शायद 40-50 स्क्वायर फीट का रहा होगा। बहुत ही छोटा कमरा था, एक बड़ा कमरा, फिर एक उसके अंदर जाओगे गेट के अंदर एक कमरा, फिर थर्ड लेवल पे जाकर एक छोटा सा कमरा था जिसके अंदर दो आदमी बड़ी मुश्किल से बैठ पाते हों। उस कमरे का एक बहुत मोटा लकड़ी का दरवाजा था और उस दरवाजे के ऊपर अलग-अलग तरह के साइन बने थे यंत्र टाइप के। उस दरवाजे के ऊपर जो ताला था वो कोई नॉर्मल ताला नहीं था, वो कोई सालों पुराना एक बहुत मोटा पीतल का ताला था जिसके ऊपर भी अजीब से यंत्र बने हुए थे और इस ताले की कोई चाबी नहीं थी। इस ताले को खोलने का तरीका सिर्फ और सिर्फ इनके पिताजी और इनके दादाजी को ही आता था। घर के सभी सदस्यों को सख्त हिदायत थी इस कमरे से दूर रहने की। कोई भी इस कमरे के आसपास नहीं आता जाता था। कभी-कभी इन बच्चों ने, घर के बच्चों ने दादाजी को इस कमरे के अंदर जाते हुए देखा था। एक और बात थी कि जब भी इनके पिताजी बाहर से कोई काम करके आते थे तो वो सीधे इसी कमरे के अंदर जाते थे और करीबन एक घंटे के बाद ही वहां से बाहर निकलते थे। ऐसा कई बार निर्मला ने भी देखा था और उसी ने अपने फ्रेंड राकेश को ये सारी बातें बताई थी। उस कमरे में क्या था वैसे तो पूरी सच्चाई इनके दादाजी और पिताजी को ही पता थी, लेकिन निर्मला ने कई बार अपनी माँ से जब पूछा तो उन्होंने बताया था कि बेटा तुम्हारे पिताजी जो दूसरे लोगों की मदद करते हैं वो सारी शक्तियां उनको उस कमरे से ही मिलती है और हमारे जो घर बार चल रहा है, जिस तरह का हम जीवन जी रहे हैं, उसके लिए जो भी हमें धन दौलत चाहिए वो सब भी तेरे पिताजी को उसी कमरे से मिलती है। लेकिन ये बात बेटा तुझे किसी को बतानी नहीं है क्योंकि ये हमारे घर का एक रहस्य है। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब इंसान प्यार में होता है, इश्क में होता है, तो वो अपनी हर बात उस सामने वाले को बताता है जिससे वो प्यार करता है। और कुछ ऐसे था निर्मला के साथ, वो भी राकेश से बहुत प्यार करती थी और अपने घर की हर एक छोटी-छोटी बात उसने राकेश को बता रखी थी। राकेश को ये अच्छे से पता था कि निर्मला के पापा और उसके दादाजी दोनों ही एक बहुत बड़े तांत्रिक हैं। राजेश को भी ये जो तांत्रिक क्रियाएं थी, जादू था, इसके अंदर बहुत इंटरेस्ट था। वो भी इन चीज़ों को सीखना चाहता था और साथ ही साथ वो उन शक्तियों को भी एक्सपीरियंस करना चाहता था जिनके बारे में लोग सिर्फ बातें किया करते हैं। और उससे भी ज़्यादा उसका इंटरेस्ट तब जागा जब निर्मला ने उसे बताया कि उनके घर की धन दौलत का जो राज है वो उस कमरे के अंदर है और वो देखना चाहता था कि ऐसा कैसे पॉसिबल है कि कोई पारलौकिक शक्ति, कोई अदृश्य शक्ति आपको धन दौलत दे सकती है, वो आपको अमीर बना सकती है। और कहीं ना कहीं शायद वो उन शक्तियों को हथियाना भी चाहता था, शायद इसीलिए उसने निर्मला से दोस्ती की। खैर, चीजें ऐसे ही चल रही थी। इनके दादाजी की मौत के बाद इनके पिताजी लग गए अपने काम में और ये ढूंढने में कि आखिर उनके पिताजी की जान किसने ली। उन्होंने बहुत समय लगाया, पूजा साधना की, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ऐसा कैसे हुआ।
अपनी जो भी उनकी शक्ति थी उससे कम्युनिकेट करके उन्हें ये तो पता लग गया था कि इनके घर के अंदर जो एंटिटीज बंधी हुई थी इतने सालों से, उन्हीं में से कोई एक ऊर्जा, एक एंटिटी मुक्त हो गई और उसने इनके पिताजी की जान ली है। लेकिन वो कौन है, वो कैसे मुक्त हुई और अभी उनकी फैमिली के ऊपर खतरा टला है या नहीं, ये सब वो पता नहीं कर पा रहे थे। अगले दिन उन्होंने अपनी पत्नी और अपने बच्चों को बुलाया और कहा कि सुनो, कल अमावस्या है, तुम बच्चों को लेकर अपने मायके चले जाओ, मुझे यहाँ पर एक पूजा और साधना करनी है, ये पता करने के लिए कि पिताजी की मृत्यु कैसे हुई, और उसी के साथ साथ मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि हम लोग के ऊपर तो कोई खतरा नहीं है, तो मुझे एकांतवास चाहिए और मुझे समय चाहिए, इसलिए तुम लोग जाओ, परसों वापस तुम शाम तक आ जाना। उनकी बात सुनकर वो लोगों ने, वो लोग वहां से चले गए और इसके बाद ये अपना पूजा वगैरह का पूरा सामान लेकर आए और जाकर उस कमरे के अंदर अपने आप को बंद कर लिया और वहां पर फिर उन्होंने किए अपनी साधना। बहुत देर तक वो लगे रहे और उनके पास जितनी भी उन्होंने जो वो एंटिटीज कैद कर रही थी, एक एक करके उन्होंने सबसे पूछा और तब जाकर उनके सामने राज खुला। उन्हें पता लगा कि कई साल पहले उनके पिताजी एक आत्मा को, एक एंटिटी को पकड़ के लेकर आए थे और वो एंटिटी तब से लेकर यहां तक कैद थी। उस एंटिटी ने कई बार इनके पिताजी से ये कहा कि वो उसे आजाद कर दे, पर उन्होंने उसे मना कर दिया और इसी तरह रह रहकर रह कर रह कर वो एंटिटी बहुत फियर्स हो चुकी थी। वो एंटिटी यहां से आजाद हो गई और आजाद होते ही उसने सबसे पहले बदला लिया उस इंसान से जो उसे पकड़ के यहां पर लेकर आया था, और वो अभी भी यहां से गया नहीं है, वो यहीं आसपास भटक रहा है और उनके परिवार के ऊपर भी खतरा है। लेकिन जब उसने पता करने की कोशिश की ये सब किसने किया, तो इस चीज का क्लू किसी को उसको मिल नहीं पा रहा था। कोई भी एंटिटी जो उसके पास जिनसे वो कम्युनिकेट कर रहा था, वो ये नहीं बता पा रहे थे कि ये आजाद कैसे हुआ। जब उसे कोई और रास्ता नहीं दिखा तो उसने अपने पिताजी से संपर्क स्थापित किया और वहां से पता करने का उसे पता चला कि जिस एंटिटी ने, जिस आत्मा ने उनके पिताजी की जान ली है, वो एक बच्चे की आत्मा थी जिसे kacha kalwa कहते हैं। उसे बांध के रखने की वजह से वो बहुत ज्यादा फियर्स हो गया था और जैसे वो आजाद हुआ इनके पिताजी को पता लग गया और उनके पिताजी ने उससे बातचीत की। वो इनके पूरे परिवार को मारने पर उतारू था और उसकी शक्तियां इतनी ज्यादा हो गई थी कि उसे काबू में कर पाना इनके पिताजी के बस में भी नहीं था। तो उन्होंने उसके साथ एक सौदा किया। उन्होंने उससे कहा कि तू मेरे परिवार को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तेरी लड़ाई मुझसे है, तो चाहे तो मुझे मार दे, लेकिन तू ये वचन दे कि तू मेरे परिवार को नहीं मारेगा। और ये सौदा उन दोनों के बीच में तय हुआ। उसने इनके पिताजी की जान ले ली और इनके परिवार को शायद बख्श दिया, क्योंकि ये जो अमृत, निर्मला के पिताजी थे, इनको अच्छे से पता था कि kacha kalwa सिर्फ एक बच्चा है और आप बच्चे की जुबान पर विश्वास नहीं कर सकते क्योंकि वो कभी भी पलट सकता है। यहाँ पे आप लोग सब सोच रहे होंगे कि kacha kalwa क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूं कि एक छोटे बच्चे की स्पिरिट होती है जिसको कुछ तांत्रिक लोग बांध लेते हैं। अब ऐसा होता ही नहीं होता, हू नोज, लेकिन जहां तक मैंने पता किया है तो इसके अंदर एक छोटा सा प्रोसेस होता है, बड़ा, अ, कमज़ोर दिल वाले थोड़ा ध्यान रखें। इस प्रोसेस के अंदर क्या होता है कि कई अब आजकल तो ऐसा शायद बहुत कम ही होता है, बहुत बहुत ही ऐसी जगहों पर इसके बारे में किसी को पता नहीं है, लेकिन जो भी लोग इस तरह की तंत्र विद्या करते हैं उस प्रोसेस में लोग क्या करते हैं, अगर किसी नवजात बच्चे की, मतलब छोटे बच्चे की, छः महीने, दो महीने, तीन महीने के बच्चे की डेथ होती है तो कई जगह पर उन बच्चों को दफनाया जाता है। तो ये लोग उसकी रैकी करते हैं। रैकी करने के बाद उस बच्चे की बॉडी को जो आसपास कोई नहीं तो निकाल कर लाते हैं, उसे नहला धुला कर घर में एक कोने में बिठाते हैं और उसके बाद उसके ऊपर मंत्र फूंकते हैं, उसको अभिमंत्रित करते हैं और उसके अंदर जान लेकर आते हैं। उसके अंदर ना मूवमेंट्स आना शुरू होते हैं। तो ये जो एंटिटी यहाँ पर क्रिएट होती है उसे हम लोग kacha kalwa बोलते हैं। हमारे राजस्थान के अंदर अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम है, जैसे आप लोगों ने मुंजिया के अंदर भी देखा होगा। तो इस तरह से उसको क्रिएट किया जाता है और ये बहुत ही फियर्स होते हैं क्योंकि बहुत छोटी एज में डेथ होती है तो इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा स्टोर्ड होती है और बच्चों की तरह चंचल होते हैं, भागते रहते हैं, इधर से उधर, इधर से उधर भागते रहते हैं और इनसे लोग अलग अलग काम करवाते हैं। जब इनके पास कोई काम नहीं होता है, लेकिन ये तो छोटा बच्चा है, इसको तो काम चाहिए, तो कई बार कुछ लोग इनको एक काम देते हैं कि इस लकड़ी के ऊपर भागना है, उतरना है, चढ़ना है, उतरना है, चढ़ना है, ताकि वो ऑक्यूपाइड रहे। वरना ये इतना खतरनाक होता है कि जिसने इसको कंट्रोल किया, जिसने इसको क्रिएट किया है, ये उसको भी मार सकते हैं। और इन्होंने तो उस कच्चे कलवे को करीबन दस साल तक अपने पास बांध के रखा था। तो आप समझ सकते हैं कि वो कितना ज़्यादा फियर्स हो गया होगा, कितना ज़्यादा ज़िद्दी हो गया होगा। इनके पिताजी को ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई थी और वो अपने परिवार की रक्षा करने में लग गए। उन्होंने इस चीज़ का उपाय ढूंढना शुरू किया। अगले दिन जब इनका परिवार लौटकर वापस आया तो उन्होंने सबको ये बात बताई और ये सुनकर सबके सब दंग रह गए और साथ साथ घबरा भी गए। यही बात जब निर्मला ने राकेश को बताई तो वो भी आश्चर्यचकित था कि ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसी भी कोई एंटिटी हो सकती है जो इस तरह से मार दे। निर्मला ने राकेश से कहा कि बस अब बाबा ही उसको कंट्रोल कर सकते हैं और वो इसी जुगत के अंदर लगे हुए हैं कि वो कैसे ना कैसे करके उसको वापस से कंट्रोल कर ले। लेकिन जैसे ये सोच रहे थे ये सब उतना आसान नहीं था और इसके बाद शुरू हुआ इनके घर में तांडव। उसी रात जब ये सब लोग सो रहे थे तो इनके घर में एक आवाज गूंजने लगी। वो थी किसी के पैरों के चलने की आवाज। जी हाँ, ऐसा लग रहा था छत के ऊपर कोई पैर पटक पटक कर एक कोने से दूसरे कोने पे चल रहा है, एक कोने से दूसरे कोने पे लगातार चल रहा है। सभी बच्चे भयभीत थे क्योंकि उनके पिताजी थे वो किसी काम से बाहर गए हुए थे। जिस तरह से इन लोगों ने रात काटी और जब सुबह ये उठे तो इन सबके होश उड़ गए। सुबह इनके पिताजी इनको इनके घर की छत के ऊपर मरे हुए मिले और जिस तरह से उनकी मौत हुई थी उस इनकी लाश को देखकर लग रहा था कि किसी जहरीले कीड़े ने उन्हें काट लिया है। मुंह से झाग निकल रहे थे और पूरा शरीर नीला पड़ा हुआ था। ये देखते ही घर के अंदर बहुत तेज रोना पीटना चालू हुआ और पूरे मोहल्ले के अंदर खबर फैल गई आग की तरह और सभी के सभी लोग स्तब्ध रह गए कि कैसे कुछ ही दिनों के अंतराल में एक बाप और बेटे दोनों की मौत हो चुकी है। गांव के सभी लोग जानते थे कि वो क्या काम किया करते थे, इसलिए सभी लोगों को ये लग रहा था कि जो भी कुछ चल रहा है वो इन्हीं के कर्मों की वजह से और इनकी गलती की वजह से हो रहा है। कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है जो ये नेगेटिव चीज़ों से डील किया करते थे, उन्हीं में से किसी ने इनके ऊपर हमला कर दिया है। लेकिन कोई कर भी क्या सकता था, ये सब उनके हाथों में नहीं था। उनका भी अंतिम संस्कार किया गया और अब लोगों को लगा लगा कि शायद जो भी एंटिटीज हैं उन्होंने इनसे बदला ले लिया है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सिलसिला यहीं पर नहीं रुका। अगले एक साल के अंदर परिवार के लोग गिन गिन कर मरने लगे। कोई बीमारी से मरता तो कोई एक्सीडेंट से, और इस तरह से एक साल के अंदर अंदर निर्मला का पूरा परिवार खत्म हो गया और सिर्फ अगर कोई बचा तो वो थी निर्मला। और फिर लगी निर्मला की बारी। निर्मला भी बहुत ज्यादा बीमार हो गई, बहुत ज्यादा बीमार होने लगी, उसका शरीर डिग्रेड होने लगा, जैसे उसको अंदरूनी कोई बीमारी हो गई हो। और जब निर्मला मरने वाली थी, उसने राकेश को अपने पास बुलाया और उससे कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती थी और मैं तुमसे शादी करना चाहती थी, लेकिन शायद अब मेरा अंत आ गया है। बस तुम मेरी एक इच्छा पूरी कर देना, मुझे जलाना मत। मेरे मरने के बाद मुझे एक सुहागन की तरह सजाना और मेरे शरीर को दफना देना, बस यही मेरी आखिरी इच्छा है और मैं तुमसे सिर्फ यही चाहती हूँ, मेरी इस एक आखिरी इच्छा को पूरी कर देना। और इसके बाद उसने दम तोड़ दिया। शायद निर्मला को अपना अंत नजर आ गया था, इसलिए जाते आते उसने राकेश से वादा लिया और राकेश ने निर्मला की इस इच्छा का ध्यान रखा और जैसा उसने कहा था ठीक वैसा ही करते हुए उसने उनके गांव में जो एक शमशान था, वहीं के उसी मतलब शमशान घाट था, वहीं के अंदर जगह देखकर निर्मला की बॉडी को दफना दिया। इस बीमारी की वजह से निर्मला के सिर के सारे बाल चले गए थे, तो वो एक सफ़ेद कपड़ा बांध कर रखा करती थी और जब उसे दफनाया गया तब भी उसे बिल्कुल उसी सफ़ेद कपड़े को उसके सिर के ऊपर बांधा हुआ था और बाकी पूरा उसे दुल्हन की सजा तरह सजाकर दफनाया गया था। निर्मला की मौत के बाद राकेश बहुत ज़्यादा परेशान हुआ, वो टूट सा गया था और वो गांव छोड़कर शहर में काम करने चला गया अपने दोस्त Vimal के साथ, ताकि वो निर्मला को भुला पाए। निर्मला की मौत को करीबन एक डेढ़ महीना हो चुका था और अब इसके बाद शुरू हुआ गांव के अंदर निर्मला का दिखाई देना। राकेश की फैमिली में राकेश की दो छोटी बहनें थी और सेम ऐसे उसका जो दोस्त Vimal था उसकी भी दो छोटी बहनें थी। यहाँ पर राकेश की एक बहन और Vimal की जो एक और बहन थी, जिनका नाम, राकेश की बहन का नाम था सीमा और Vimal की बहन का नाम था प्रिया। ये दोनों ही थोड़ा सा सेंसिटिव थी नेगेटिव एनर्जीज को लेकर। तो एक दिन की बात है, ये दोनों की दोनों बाजार से कुछ सामान लेकर आ रही थी, किसी काम से गई हुई थी और आते आते वो जो बाजार से आने का रास्ता था उसी रास्ते के साइड में वो शमशान घाट पड़ा करता था। शाम का वक्त था, दोनों बहुत तेज तेज हंसते चहकते हुए वहां से गुजर रही थी। जो सीमा थी वो शमशान की साइड पे चल रही थी और उसके जस्ट इधर पड़ोस में प्रिया चल रही थी। जैसे वो लोग उस शमशान के पास में पहुंचे, उसकी बाउंड्री को क्रॉस किया, एकदम से यहाँ बहुत तेज कांपने लगी ठंड के मारे।
मई जून का टाइम था, वो बहुत बुरी तरह कांप रही, उसको देखकर प्रिया एकदम से घबरा गई, लेकिन जैसे जैसे पकड़कर वो उसको वहां से उसके घर तक लेकर आई। उस जगह से थोड़ा सा दूर आगे आते ही उसको जो ठंड महसूस थी वो थोड़ी कम हुई और वो नॉर्मल हुई। और फिर इसके बाद ये लोग घर पहुंचे। घर पहुंच कर उन्होंने किसी को कुछ भी नहीं बताया, क्योंकि बस जब एक मोमेंट के लिए ना, कुछ कुछ मिनट्स के लिए वो सब हुआ और उसके बाद सब कुछ वापस से नॉर्मल हो गया। लेकिन रात के 12 बजे के आसपास सीमा को एकदम से फिर से बहुत तेज ठंड लगने लगी और वो रोने लगी, मम्मी ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, ठंड लग रही है। मई के महीने में उसको इतनी ठंड लग रही थी, उसके घर वालों ने उसको 4-5 कंबल और रजाई ओढ़ा दिए थे, लेकिन फिर भी उसकी ठंड रुक नहीं रही थी। और फिर उसको आया बहुत तेज फीवर और उस फीवर से वो लगभग बेजान सी हो गई थी, बिल्कुल शरीर उसका निढाल पड़ गया था। घर वाले बुरी तरह से घबरा गए और उन्होंने हॉस्पिटल जाने के लिए ऑटो बुलाया। उसके पिताजी घर के बाहर खड़े होकर उस ऑटो के आने का इंतजार कर रहे थे। तभी उनको उनके पास में रहने वाले Vimal के घर में से बहुत तेज तेज आवाजें आना शुरू हुई। उसके पापा ने आगे जाकर देखा तो वहां पर प्रिया के पापा उसको अपनी गोद में उठाकर लेकर आ रहे थे और वो भी बिल्कुल सीमा की तरह ही बेढाल पड़ी हुई थी। उन्होंने पूछा क्या हुआ? उन्होंने बोला कि पता नहीं इसको क्या हुआ, रात को अचानक से वो मरी हुई लड़की निर्मला का नाम लेकर चलने लगी, निर्मला मुझे मत मारो, निर्मला मुझे मत मारो, और उसके बाद अपना होश खो बैठी है। वही सब बात ही करे तभी ऑटो आ गया। एक ही ऑटो में दोनों को डालकर हॉस्पिटल ले जाया गया। और जब हॉस्पिटल के मतलब शमशान के रास्ते से गुजर रहे थे, क्योंकि रास्ता वही था, तो दोनों की बॉडी एकदम से बहुत तेज तेज शिवर करने लगी। उनको ये देखकर इनके पिताजी को समझ में आ गया था कि ये सिर्फ कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है, क्योंकि जैसे ही वो शमशान घाट के पास पहुंचे उनकी बॉडी में बहुत तेज कंपन शुरू हो गया था। इसके बाद रात को ये लोग वहीं हॉस्पिटल में रहे। अगले दिन सुबह इनको वापस लेकर आए और दिन भर सब कुछ ठीक रहा। लेकिन जैसे रात हुई फिर से दोनों घरों के अंदर हंगामा शुरू हो गया। दोनों की दोनों लड़कियां इस बार सीमा और प्रिया बहुत तेज तेज चिल्ला चिल्ला करने लगी और कांपने लगी और एक ही बात दोनों बोल रही थी, निर्मला मुझे मत मारो, निर्मला मुझे मत मारो, मैंने कुछ भी नहीं किया, निर्मला मुझे मत मारो। सब लोग बुरी तरह से टेंशन में आ गए ये सुनकर कि निर्मला इनको प्रताड़ित कर रही है। इनके जो पापा थे उनके एक जानकार अंकल थे जिनको थोड़ी बहुत बंगाली विद्या आती थी। उन्होंने उनको फोन किया और फटाफट से अपने घर पे बुलाया। दोनों लड़कियों को एक ही जगह रखा गया और जब वाप घर पर आए तो सीमा के पास बैठकर उन्होंने सीमा को हिप्नोटाइज किया और फिर जो जो उसकी आंखों के सामने चल रहा था वो उन्होंने उससे जानने की कोशिश की। अब जो भी मंजर सीमा की आंखों के सामने चल रहा था वो खुद अपने मुंह से बता रही थी। उसे निर्मला उसी शमशान में उसकी कब्र के ऊपर बैठी हुई दिखाई दे रही थी और वो उसको देखकर एक अजीब सी स्माइल दे रही थी। वो बहुत तेज तेज हंस हंस कर सीमा को डरा रही थी और फिर अचानक से वो उठी और दौड़ते हुए इनके घर की तरफ आने लगी। सीमा बहुत तेज तेज रो रही थी, वो बहुत ज़्यादा डर गई थी। वो बता रही थी कि वो औरत इनके घर के बिल्कुल बाहर खड़ी हुई है और वहां से वो उठा उठाकर पत्थर इनके घर के ऊपर फेंक रही है। वो घर के अंदर नहीं आ सकती कि घर मंत्रों से बांध दिया है।
और उन मंत्रों से बंधा होने की वजह से वो यहाँ नहीं आ पा रही है, लेकिन वो उन मंत्रों को तोड़ने की कोशिश कर रही है। ये मंत्र इन्होंने बांधे थे जिनके पिताजी के दोस्त थे। ये सब जब तक चल रहा था तब तक गांव के जो लोग थे उन्होंने एक बहुत बड़े पंडित जी थे गांव के पास में रहते थे, उनको लेकर आए और उनको लाकर सब कुछ बताया। तो पंडित जब वहां पर पहुंचे तो उन्होंने मंत्र उच्चारण शुरू किया और कुछ ही मिनटों के अंदर मंत्र उच्चारण के बाद वो दोनों लड़कियों को उन्होंने बिल्कुल शांत कर दिया। वो दोनों बिल्कुल शांत हो चुकी थी। सीमा जिसको कुछ दिखाई दे रहा था सब कुछ दिखना बंद हो गया था। और उसके बाद उन्होंने उन दोनों लड़कियों को एक लॉकेट पहनने को दिया। उन्होंने कहा कि तुम चिंता मत करो, खतरा इनके ऊपर कम हो गया है। उन्होंने दोनों लड़कियों को लॉकेट दिया और लॉकेट देते हुए कहा कि बेटा चाहे कुछ भी हो जाए तुम्हें अब दोबारा उस शमशान के आसपास से भी नहीं गुजरना है, चाहे कितना भी ज़रूरी काम हो, लेकिन वो रास्ता तुम्हारे लिए बंद है, गलती से भी अब दोबारा उस रास्ते से मत गुजरना। अब कुछ दिन ऐसे ही नॉर्मल बीत गए। गांव वालों को लगा कि सब कुछ ठीक हो चुका है, पंडित जी ने सब कुछ ठीक कर दिया है, लेकिन ये शायद उनका भ्रम था। अब निर्मला गांव के और लोगों को भी दिखने लगी। वो अचानक किसी के भी सामने आती, एक झलक उसकी दिखती है, फिर से वो गायब हो जाती। निर्मला का घर जहां पर उसके पूरे परिवार की मौत हुई थी, उस घर के अंदर रात के टाइम पर अपने आप लाइट जल जाती थी, खिड़कियां अपने आप खुल जाती थी। और उनके घर में जो खिड़कियां लगी थी वो दरवाजे वाली खिड़कियां नहीं, स्लाइडिंग डोर्स वाली खिड़कियां थी, जिनका अपने आप खुलना पॉसिबल नहीं था। ऐसे ही दिन ब दिन गुजरते गए और कई बार लोगों को अजीब सा तो लगता, बट ठीक है, लोग चीज़ों को टाल रहे थे कि ऐसा कुछ हो नहीं रहा है, या मतलब होता ना कि हाँ ठीक है चल रहा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरह से चीज़ें चलती रही। और फिर आया होली का दिन। होली के त्योहार के दिन सीमा के जो मम्मी पापा थे उनको अपने किसी रिश्तेदार से मिलने जाना था और वहां पहुंचे तो किसी वजह से वो लोग लेट हो गए और रात को उन्हें वहीं पर रुकना पड़ा। घर पर सीमा, उसकी बड़ी बहन, उसका एक भाई और उसकी एक कज़न सिस्टर, ये चार लोग घर के अंदर थे। तो ऐसे तो उनके परिवार वालों को इतनी चिंता नहीं थी। तो उन्होंने करीबन चार पाँच बजे के आसपास ही फ़ोन करके बोल दिया था कि हम लेट हो जाएंगे, रास्ता ठीक नहीं, इसलिए हम लोग कल सुबह ही आएंगे, तुम लोग अपना ध्यान रखना। वो जो लड़का था इनका भाई, होली के त्योहार की वजह से वो शाम को निकल गया अपने दोस्तों के साथ गांव के अंदर घूमने फिरने। और अब घर के अंदर ये तीनों लड़कियां थी। तो अब घर में थे सीमा, उसकी बड़ी बहन उर्मिला और उनकी कजिन सिस्टर दिशा। दिशा जो थी वो कुछ अपनी किताब वगैरह पढ़ रही थी और उर्मिला सब लोगों के लिए घर में किचन के अंदर खाना बना रही थी। इनके किचन में एक खिड़की थी जिसको ये लोग जनरली बंद ही रखा करते थे, क्योंकि उस खिड़की के बाहर एक घना जंगल सा अंधेरा सा था और वहाँ ज़्यादा घर नहीं थे। और जो एक घर था वो भी उस निर्मला का घर था जो इनकी खिड़की से साफ साफ दिखाई देता था। उर्मिला जब खाना बना रही थी तो खाना बनाते बनाते बैक ऑफ the ear में उसको ये फील हुआ, उसे कुछ आवाज़ आई। उसने थोड़ा फोकस किया तो उसे ऐसा फील हो रहा था कि उस खिड़की के बाहर कोई दबे पांव चल रहा है, क्योंकि किसी औरत के पायल पहन के चलने की आवाज़ आ रही थी। वो खिड़की के पास पहुंची और फिर से उसने कान लगाया तो अब उसको वो पायल की आवाज़ बिल्कुल क्लियर सुनाई आ रही थी। वैसे तो उर्मिला को अंदाज़ा हो गया था, लेकिन फिर भी उसने कंफर्म करने के लिए उस खिड़की को थोड़ा सा खोला और अपनी एक आंख बाहर निकाल के जैसे बाहर देखा तो उसकी आत्मा सिहर गई।
उसके सामने निर्मला खड़ी हुई थी। वो उन्हीं कपड़ों के अंदर थी जिसमें उसको दफनाया गया था और वो उर्मिला की तरफ देखकर एक क्रीपी सी स्माइल कर रही थी। उसको देखते ही उसने फटाफट से खिड़की को बंद किया और उसके मुंह से बहुत तेज चीख निकली। उसकी चीख की आवाज़ सुनकर सीमा भागते अपनी दीदी के पास आई, सीमा और दिशा दोनों, और उन्होंने उससे पूछा क्या हुआ, क्या हुआ दीदी, क्या हुआ? वो उनको कुछ जवाब देने जगह खड़े होकर बहुत तेज तेज उस लड़की को गाली देने लगी, क्यों आ गई तो यहाँ पर, क्या चाहती तो हमसे, क्यों हम लोग को परेशान कर रखा है, हम लोगों ने तेरा क्या बिगाड़ा है। इधर सीमा और दिशा दोनों से दीदी क्या हुआ, दीदी क्या हुआ, और वो कुछ बोल पाते उससे पहले ही उन्हें उनकी छत के ऊपर किसी के चलने की आवाज़ आने लगी, जैसे कोई बहुत तेज तेज छत के ऊपर दौड़ रहा हो। इसी के साथ साथ फिर उर्मिला के हंसने की आवाज़ पूरे घर के अंदर गूंजने लगी। उसकी आवाज़ जैसे ही गूंजी, सीमा सब कुछ समझ गई कि दीदी को क्या हो रहा है। वो बुरी तरह से घबरा गई। तीनों के तीनों बहनें एक कमरे में पहुंची और वो बाबा जी, बाबा ने जो इन्हें मंत्र दिए थे वो मंत्र इन्होंने पढ़ना शुरू किया। उर्मिला ने समझदारी दिखाते हुए फटाफट से अपने भाई को फोन किया कि ऐसा ऐसा घर के अंदर हो रहा है। सुनते ही वो दौड़कर वापस घर की तरफ आया और जब तक इनका भाई घर में नहीं पहुंच गया तब तक ये तीनों उन बाबा के दिए गए मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे और उसकी वजह से थोड़ी देर में उस निर्मला की आवाज़, हंसने की आवाज़ आना गायब हो गई और छत के ऊपर जो हलचल हो रही थी वो भी बिल्कुल शांत हो गई। अब सीमा का भाई जैसे ही घर पे आया उसने तीनों बहनों को तसल्ली दी। उसके बाद उसने पूरे घर का चक्कर लगाया और उसे वहां पर कोई भी दिखाई नहीं दिया। इन चारों लोगों ने जैसे जैसे खाना खाकर ये लोग हॉल के अंदर ही सोने चले गए। अब इनका जो हॉल था उस हॉल में ऊपर की तरफ एक रोशनदान था, खिड़की टाइप थी, जो कि थोड़ा टूटा हुआ सा था और उससे बाहर की जो रोशनी आ रही थी उससे एक परछाई दीवार के ऊपर बन रही थी और ये चारों पूरी रात भर उस परछाई की तरफ देख रहे थे, क्योंकि उस खिड़की की परछाई के अंदर उनको किसी का चेहरे का शैडो दिखाई दे रहा था जिसके बाल नहीं थे। मतलब कुछ ऐसा था कि किसी ने अपने सिर के ऊपर कोई कपड़ा बांधा हुआ है और वो इनके कमरे में पूरी रात झांक रहा है। इन चारों में से किसी की भी हिम्मत नहीं थी कि घूमकर उस खिड़की की तरफ देख ले। बस आंखें बंद करके पड़े हुए थे और अपने उन मंत्रों का जाप कर रहे थे जिसकी वजह से शायद वो एंटिटी इनके कमरे में नहीं आ पा रही थी। चारों ने मिलकर वो रात जैसे तैसे काट ली। सुबह जब सीमा के मम्मी पापा वापस आए तो उन्हें सारी बात बताई कि रात को क्या क्या हुआ। उसकी मम्मी बहुत घबरा गई और उसके पापा से बोलते कि सुनो, तुम जल्दी से इस घर का शुद्धिकरण करवाओ, वो पता नहीं कहाँ से वापस आ गई है और उसकी नजर हमारे घर के ऊपर ही क्यों है। फिर इनके पापा ने इस घर का शुद्धिकरण करवाया और शुद्धिकरण करवाने के बाद निर्मला का इनके घर के आसपास दिखना बिल्कुल बंद हो गया। लेकिन अब भी कई लोगों को वो उसके अपने घर में भटकती हुई दिखाई देती थी। करीबन तीन चार महीने ऐसे गुजर गए। अब सीमा उर्मिला दोनों को ही निर्मला के बारे में वो भूल सी गई थी जो भी उनके साथ इंसिडेंट हुआ। एक रात की बात है, करीबन दस ग्यारह बज रहे थे। सीमा और उर्मिला दोनों ही फोन पर अपने दोस्तों से बात कर रहे थे और उतना बात करते करते टहलते टहलते आप घर से थोड़ा आगे निकल गए तो इनके घर के पास में ही एक और नया मकान बन रहा था। तो जो अंडर कंस्ट्रक्शन घर था उस घर के आसपास ही घूमते घूमते दोनों बहनें बातें कर रही थी और दोनों एक दूसरे से अपोजिट साइड जा चुकी थी।
उर्मिला उस घर के आसपास ही घूम रही थी और उस घर में ऐसी एक बहुत बड़ी विंडो बनी हुई थी। तो नॉर्मल विंडो होती है, गांव में आप देखोगे एक एक रूम की बहुत लंबी सी विंडो बनाती है। मतलब विंडो इतनी बड़ी थी कि अगर एक आदमी उसको क्रॉस करे तो करीबन 10 से 15 सेकंड उसको लगे आराम से चलते हुए। उर्मिला जो थी, अच्छा एक विंडो इधर थी और जस्ट अपोजिट साइड एक और विंडो थी उसकी। तो उर्मिला इस वाली विंडो पे खड़ी होकर फोन पे बात कर रही थी, तब इसकी नजर सामने विंडो पे पड़ती है तो उस वाले विंडो के उस साइड कोई खड़ा हुआ था जो उर्मिला को घूर रहा था, और वो कोई और नहीं, वो निर्मला थी। आज करीबन तीन साढ़े तीन महीने के बाद दोबारा उर्मिला को निर्मला दिखाई थी, क्योंकि वो जो अंडर कंस्ट्रक्शन घर था उसके जस्ट पीछे ही निर्मला का घर था। आज वो अपने घर की बाउंड्री से बाहर आ गई थी और निर्मला को ये मौका मिल गया था उसको वापस देखने का। वो उसको घूर रही थी, उसको देखते उर्मिला बिल्कुल स्तब्ध रह गई। उसके हाथ से फोन छूटकर नीचे गिर गया और निर्मला उस विंडो से ऐसे चलते हुए उसको घूर रही थी और घूरते घूरते साथ में वो स्माइल कर रही थी। इसी दौरान सीमा का उधर से कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, उसकी बात खत्म हो गई थी और वो उर्मिला को आवाज देती हुई देखती है तो उर्मिला विंडो के सामने खड़ी हुई थी। वो वहां पहुंचकर जैसे उसे हाथ लगाती है, वो देखती है उर्मिला बहुत तेज से कांप रही थी बुरी तरह से। उसको कांपता हुआ देखकर उसे कुछ समझ में नहीं आता है। वो सामने विंडो में देखती है, उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता है जहां उर्मिला की नजर टिकी हुई थी। और वो फटाफट से वो चीजों को समझ जाती है, भाप जाती है और वो उर्मिला को वहां से लेकर फटाफट से अपने घर पर पहुंचती है। घर लाकर उसने उसको पानी वानी पिलाया और उससे पूछा कि क्या हुआ। उसने बताया कि कैसे जब वो बात कर रही थी उसे वापस से निर्मला दिखाई दी। अब जैसे ही सीमा को बात पता लगी उसने अपने मम्मी पापा को बुलाया और बोला कि मम्मी आज फिर इसको वहां पर उर्मिला दिखाई दी, सॉरी निर्मला दिखाई दी उर्मिला को। और जैसे ही बात पता लगी घर के अंदर, अब सबको समझ में आ गया कि भैया शुद्धिकरण से बहुत ज्यादा कुछ इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है। तो थक हार कर फाइनली रमेश को फोन किया गया जो कि इनका भाई था। उसे बताया गया कि कैसे निर्मला की आत्मा यहाँ पर गांव में घूम रही है और कैसे वो उसकी बहनों के आसपास भटकती रहती है। रमेश को जब यह बात पता लगी तो उसने कहा कि आप लोग चिंता मत करो, मैं कल एक बहुत ही पहुंचे हुए पंडित जी को वहां भेजता हूं। मैं खुद तो नहीं आ सकता, मैं काम में बहुत बिजी हूं, लेकिन मैं एक ऐसे पंडित जी को भेजूंगा जो हर चीज का इलाज कर देंगे। उसकी सांत्वना देने के बाद घर वालों ने वापस से घर के अंदर वही मंत्र उच्चारण किया और अगले दिन सुबह सुबह ही इनके घर की घंटी बजती है और रमेश ने वहां पर किसी पंडित जी को भेजा था। उन पंडित जी ने सारी बातें आकर सुनी और फिर उन्होंने रमेश को फोन किया और रमेश को फोन करके पूछा कि तुम उस लड़के के घर के बारे में क्या जानते हो, ये मुझे बताओ। तो रमेश ने उसको सारी बात बताई कि कैसे उस घर के अंदर जो निर्मला थी उसके पिताजी उसके दादाजी दोनों क्या काम किया करते थे और कैसे वो आत्माओं को बांध कर वहां पर रखते थे। उसकी बात सुनकर वो उसके बताए अनुसार उस घर के अंदर जाते हैं, क्योंकि पंडित जी साथ में थे तो बाकी सब लोगों की भी हिम्मत थी। तो रमेश का जो परिवार था, उसके मम्मी पापा, और गांव के दो चार लोग और वो पंडित जी और उनके चेले, वो सब निर्मला के घर के अंदर पहुंचते हैं। और जैसा रमेश ने बताया था, एक कमरा, उसके अंदर एक और कमरा, उसके अंदर एक और छोटा सा कमरा था जो कि मेन कमरा था, और उस कमरे के बाहर वो लकड़ी का दरवाजा था जिसके ऊपर एक मोटा पीतल का ताला लटका हुआ था। उस ताले को गौर से देखते हैं तो उसमें कोई चाबी नहीं थी। तो रमेश उन्हें बताता है कि इस ताले की कोई चाबी नहीं है, सिर्फ वो बाप बेटे इस ताले को खोलना जानते थे। तो मुस्कुराते हुए बोलते हैं कि ऐसी बात नहीं है, इस ताले की चाबी है लेकिन वो चाबी अदृश्य है, ये KaaK Tantra है। तो रमेश बोलता है KaaK Tantra, ये KaaK Tantra क्या होता है? अब ना सिर्फ रमेश, वहां पर जितने भी लोग मौजूद थे उनमें से किसी को भी नहीं पता था कि ये KaaK Tantra क्या होता है। सबने उनसे पूछा तो उन्होंने बताना शुरू किया कि KaaK Tantra एक तांत्रिक क्रिया है जिससे आप एक किसी भी एक स्पेसिफिक ताले को ऐसा बना सकते हो कि उसे खोलने के लिए चाबी की जरूरत नहीं पड़ती। इसकी एक चाबी होती है लेकिन वो बहुत ही रहस्यमयी होती है। सब लोगों ने पूछा कि आप भाई बताएं इसके बारे में कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इस ताले की चाबी नहीं हो सकती है। तो महाराज बताते हैं कि एक बहुत ही रहस्यमयी तांत्रिक प्रक्रिया है जिसमें रविवार के दिन दोपहर के करीबन 12 बजे के आसपास एक साधक, एक आदमी जो ये क्रिया करना चाहता है, वो पूर्णतया नंगा होकर एक कौवे के घोंसले को ढूंढता है और उसके बाद उस कौवे के घोंसले को उतार कर उसमें गुग्गुल की धुनी देकर शमशान में एक जलती चिता के अंदर उस घोंसले को जलाकर उसकी राख बनाई जाती है। फिर उस राख को एक शीशे में भरा जाता है और शीशे में भरने के बाद जिस ताले को उससे खोलना है उस ताले को उस राख के द्वारा अगले 11 दिनों तक अभिमंत्रित किया जाता है। ये सब करने के बाद वो जो व्यक्ति है, वो कोई भी व्यक्ति जिसके पास वो राख हो, वो उस ताले को बिना चाबी के सिर्फ और सिर्फ उस राख से खोल सकता है। पंडित जी की बातें सुनकर सब लोग हंसने लगे, बोले अरे पंडित जी ऐसे थोड़ा ना होता है, आप लोग, आप तो मैं दिन दहाड़े बेवकूफ बना रहे हो, अगर ऐसा है तो क्यों ना आप ही ताला में खोल के दिखाओ। उनकी बात सुनकर पंडित जी मुस्कुराते हैं और बोलते हैं कि अगर ये ताला यहाँ है तो इसकी चाबी भी इसी घर के अंदर कहीं होगी। इसके बाद वो पंडित जी थोड़ी देर आंख बंद करते हैं, अपना ध्यान लगाते हैं और आंख बंद करके वो उस घर के अंदर घूमना शुरू करते हैं। लोग उनके पीछे आने की कोशिश करते हैं लेकिन उनके जो चेले थे उनको मना कर देते हैं। करीबन 10 मिनट के बाद पूरे घर का चक्कर लगाकर ढूंढ ढांड कर वो एक पोटली लेकर आते हैं। सबकी आंखों के सामने उस पोटली को खोलते हैं, उसे थोड़ी सी राख निकालते हैं और उस पीतल के ताले में जहां चाबी लगती है उस राख को डालते हैं और सबकी आंखों के सामने झट से वो ताला खुल जाता है। ये देखकर वहां जितने भी लोग खड़े थे सबकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। उन्हें उनकी आंखों पे विश्वास नहीं होता कि उन्होंने क्या देख लिया है। उन पंडित जी और उनके चेलों के अलावा किसी की भी हिम्मत नहीं थी कि कमरे के अंदर चले जाएं। वो लोग उस कमरे के अंदर गए और करीबन 10 मिनट के बाद पूरा निरीक्षण करके आकर वो बाहर निकले और कहते हैं कि इस कमरे के अंदर बहुत सारी चीजें दबी हुई है, ऐसी बहुत सारी एंटिटीज और आत्माएं दबी हुई है, उन सबको निकाल के यहाँ से मुक्ति दिलानी होगी। यहाँ जो कोई भी रहता था वो एक बहुत पहुंचा हुआ ज्ञानी व्यक्ति था, लेकिन वो इन चीजों का गलत इस्तेमाल कर रहा था। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं है, इस घर के अंदर एक और रहस्य है। इन चीजों में से, यानी इन एंटिटीज में से कुछ चीजों को जानबूझ करके यहां से बाहर निकाला गया है और वही चीजें इस घर के बर्बादी का कारण बनी है। वो क्या है, कैसा है, ये तो इन सबको मुक्त करने के बाद ही शायद पता चल पाएगा, लेकिन इसके अंदर बहुत मोटा खर्चा आएगा। ये सारी बातें जब रमेश को पता लगी तो उसने पंडित जी को फोन किया और पूछा कि कितना खर्चा आएगा। उन्होंने बोला ढाई लाख रुपए के आसपास का खर्चा आएगा। तो उसने कहा कि आप खर्चे की चिंता मत करो, कल आपके पास पैसे पहुंच जाएंगे, आप पूजा और उस घर के शुद्धिकरण की तैयारी करें। आप सोचे ढाई लाख रुपए का अमाउंट देने से पहले एक बार भी रमेश ने नहीं सोचा कि ये पैसा खर्च करना उसे पड़ेगा। उसने पैसा पहुंचा और फिर इन पंडित जी ने अपनी पूजा प्रक्रिया शुरू की और एक एक करके उस घर के नीचे जितनी भी चीजें दबी हुई थी उन सबको बाहर निकाल के मुक्ति दिलाई और उसके बाद उस घर का भी शुद्धिकरण उन्होंने कर दिया। सारा प्रोसेस खत्म होने के बाद उन्होंने बताया कि इस घर के अंदर से कुछ चीजें किसी, मतलब इस घर के अंदर उन दो के अलावा किसी एक और तांत्रिक ने आकर कुछ प्रक्रिया की है और उसने कुछ चीजों को वो यहां से निकालकर बाहर ले गया है। वो तांत्रिक कौन है, उसका मकसद क्या है, मुझे नहीं लगता कि ये सब पता लगाने की जरूरत है और ना ही मैं ये काम करूंगा। लेकिन ये घर अब बिल्कुल शुद्ध हो चुका है। इस घर में अब किसी को किसी तरह की बाधा, इसके आसपास के घरों में भी किसी को किसी तरह की बाधा यहाँ पर ना तो उत्पन्न होगी और ना ही दिखाई देगी। और तब से लेकर आज तक वो घर बिल्कुल एक नॉर्मल घर की तरह है। उस दिन के बाद से निर्मला कभी किसी को दिखाई नहीं दी है। रमेश अब भी शहर में ही रहता है, वो गांव नहीं आता है और शहर में वो बहुत अच्छा खासा पैसा कमा रहा है। इतने कम समय में रमेश ने बहुत सारी धन दौलत अर्जित कर ली है। वो अपने घर वालों को कई बार बोलता है साथ शहर में रहने को, लेकिन उन्हें अपने गांव में रहना ही पसंद है। लेकिन अच्छा खासा पैसा वो हर महीने अपने घर पर भी भेजता है। और जैसे पहले कभी निर्मला का घर था, वैसे ही आज उस पूरे गांव में सबसे अच्छे तरीके से अगर कोई रहता है तो वो है रमेश का परिवार। लेकिन वो क्या काम करता है किसी को भी नहीं पता। Vimal भी रमेश के साथ गया था और उसके बाद कुछ महीने रहा, लेकिन उन कुछ महीनों में उसे कुछ भी समझ में नहीं आया कि रमेश ये पैसा कमा कहाँ से रहा है। जो एक बात उसे पता थी वो ये थी कि वो रात को 10 बजे के आसपास निकलता था और सुबह करीबन 6 से 7 बजे के बीच में ही वापस घर आया करता था। वो क्या काम करता था क्या नहीं, उसने कभी Vimal को नहीं बताया। Vimal ने 2-3 बार उसका पीछा करके जानने की कोशिश की कि आखिर रात भर जाता कहाँ है, करता क्या है, लेकिन वो कभी भी इस चीज को नहीं जान पाया कि आखिर रमेश क्या काम करता है। जब भी कभी उसने पीछा किया, थोड़ी देर के बाद रमेश उसकी आंखों के सामने से गायब हो जाता था। Vimal लौट के वापस अपने गांव आ चुका है और अब तक भी निर्मला कभी किसी को दिखाई नहीं दी है और शायद अब वो किसी को दिखाई भी ना दे, क्योंकि हो सकता है पंडित जी ने उन एंटिटी के साथ साथ निर्मला की आत्मा को भी मुक्ति दिला दी हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि निर्मला कर रही हो इंतजार रमेश के अपने गांव वापस आने का। क्यों, ये तो आप लोग समझ ही गए होंगे। तो ये थी एक कहानी तांत्रिक फैमिली की, जहां पर एक तांत्रिक जो अपने मतलब के लिए इन चीजों को काम में लिया करता था, उसको भुगतना पड़ा इसका दुष्परिणाम। लेकिन इस दुष्परिणाम का जो कारण था वो खुद नहीं था, वो कोई और था जिसके बारे में आपने इस कहानी में सुना। I hope आप लोगों को कहानी पसंद आई होगी। आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और आप लोगों को क्या सोचना है कि किस वजह से निर्मला का पूरा परिवार खत्म हुआ और निर्मला आज तक भी वहां पर भटक रही है, क्या वो अपना बदला ले पाएगी? हम लोग मिलते हैं अपनी अगली कहानी में, तब तक के लिए keep loving, keep listening and do subscribe.